हेलो बच्चों नमस्कार, आप देख रहे हैं मन्नू राठी यूट्यूब चैनल और मैं मन्नू राठी। मैं आज बात करूंगी उत्तर प्रदेश शिक्षक भर्ती सुपर टेट कब होगा और राज्यपाल ने किस चीज़ की स्वीकृति दी है, और यूपी टेट जिसके नंबर भी जुड़ेंगे सुपर टेट में, तो उसको लेकर सारी बात हम करेंगे। ठीक है, पहले तो भाई मैं आपको एक डॉक्यूमेंट दिखाना चाहूँगी। ठीक, वो डॉक्यूमेंट है ये, देखिए यूपी न्यू एजुकेशन कमीशन, उसका अध्यादेश जारी कर दिया गया है। अगर आप इसको देखेंगे ध्यान से तो इसके अंतर्गत आप देखेंगे कि यहाँ पे उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग विधेयक 2023, ठीक है, यानी इसके अंदर पूरा क्लियर कर रखा है कि क्या डेफिनेशन है, क्या विधेयक है, क्या प्रारंभिक है, ठीक है, और इसके अंदर टर्म्स क्या है, उसका मतलब क्या होगा, ठीक है, और फिर बता रखा है भाई आपका आयोग की स्थापना और उसके क्या-क्या कार्य होंगे, ठीक। उसके बाद आपका बता रखा है कि आपका कि अध्यक्ष एवं सदस्यों को हटाने की राज्य सरकार की क्या शक्ति होगी, आयोग का कर्मचारी वर्ग क्या होगा, ठीक है, सारी बातें यहाँ पर लिख रखी हैं कि ये क्या-क्या काम करेगा। तो यहाँ पे देखिए योगेंद्र उपाध्याय मंत्री उच्च शिक्षा, यहाँ पे उनके एंड में ये है कि उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग विधेयक 2023 में किए जाने वाले ऐसे उपबंधों का ज्ञापन पत्र जिनमें विधायक अधिकारों के प्रतिनिधित्व अंतर्ग्रस्त है, यानी कि पारे सारी नियमावली बता दी है कि वो उनका क्या-क्या काम है, क्या-क्या वो करेंगे। ठीक है, बात यह है कि यहाँ पे देखिए योगेंद्र उपाध्याय मंत्री, हर एक के मतलब सारे हर लेवल पे ये जो है पास होकर जो है आपका बात ये है कि इस पे अब राज्यपाल के जो साइन हो गए हैं और ये पूरा फुल टू गठित हो गया। अब गठित हो गया तो सबसे पहले ये काम क्या करेगा भाई, सबसे पहले ये काम जो करेगा वो करेगा यूपी टेट का, क्योंकि सुपर टेट जो है सूत्रों के हवाले से पता चल रहा है कि वो 2024 में हो, अभी 2023 में नहीं दिख रहा वो होता हुआ, क्योंकि पहले यूपी टेट लेंगे और नए बच्चों को सम्मिलित करेंगे ताकि वो वोट दे पाएँ, और फिर जो है कोशिश की जाएगी कि आपके आगे सुपर टेट 2024 में वो उस एग्ज़ाम को दे पाएँ। तो उसके लिए यूपी टेट बेसिक है तो वो करवाया जाएगा। तो यूपी टेट संभावित है नवंबर दिसंबर में होने के लिए। और जो है उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग को राज्यपाल की स्वीकृति मिल चुकी है और ये जारी भी हो गया पूरा पत्र। और 2024 में प्राइमरी के कुछ पदों पर भर्ती होगी सुपर टेट की। तो ये कुछ बातें हैं, ठीक है, सूत्रों के हवाले से पता चली हैं। तो अपनी तैयारी करते रहिए, पढ़ते रहिए, और जानकारी अच्छी लगी हो तो मन्नू राठी यूट्यूब चैनल को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। Thank you.